Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं milli ammeter. नाम से क्लियर स्टूडेंट्स, milli ammeter. तो जैसे कि पिछले वीडियो में हमने देखे थे कि किस तरीके से गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट किया जाता है एमीटर के अंदर। ओके, एमीटर में कन्वर्ट करने की जरूरत इसलिए पड़ी थी क्योंकि एमीटर जो है वो बड़ी बड़ी या फिर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक करंट को सिंपली मेजर कर सकता है, राइट स्टूडेंट्स। लेकिन वहीं पे अगर नाम से क्लियर है कि milli ammeter क्या कर सकता है, तो milli ammeter जो है वो स्मॉल इलेक्ट्रिक करंट को मेजर करने के लिए यूज होता है, राइट। नाम से क्लियर है ना, एमीटर बड़ी या स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक करंट को मेजर करेगा, लेकिन milli ammeter small electric current को मेजर करेगा। ओके, तो इस milli ammeter का concept क्या है थोड़ा समझते हैं स्टूडेंट्स कि अगर हम यहाँ पे मान लीजिए कि हमने पहले एमीटर लिए, ओके, अगर उस एमीटर में अगर हमने जो यहाँ पे शंट लिए थे एमीटर के अंदर, वो बहुत ही कम रेजिस्टेंस या फिर लो रेजिस्टेंस की वायर थी, लेकिन अगर हम उस शंट की रेजिस्टेंस को अगर बढ़ा दें, इंक्रीज कर दें, अब समझिए इस चीज़ को, अगर हमने एक एमीटर लेकर के जो उसमें हमने शंट यूज़ किए थे उस शंट को लेकर के हमने एक बहुत ज़्यादा उसकी रेजिस्टेंस को इंक्रीज कर दिया, ओके, या आप डायरेक्टली ये बोल सकते हैं कि हमने एक हायर रेजिस्टेंस का वायर लिए जिसको हमने पैरेलली कनेक्ट किया उस कॉइल के, जो कि एज अ शंट काम कर रहा है, तो उस केस में क्या होगा, तो इलेक्ट्रिक करंट जो फ्लो हो रही थी उस कॉइल में से वो भी इंक्रीज हो जाएगी। ऐसा क्यों बता रहा हूँ, हमने शंट को कनेक्ट किए थे कॉइल के पैरेलल में। अब देखिए जब हमने शंट को हायर रेजिस्टेंस में कन्वर्ट कर लिया, यानी कि रेजिस्टेंस ज़्यादा हो गया, जब उस शंट का रेजिस्टेंस बढ़ गया मतलब कि उस शंट में से इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कम होगी, क्योंकि वहाँ पे रेजिस्टेंस है, रोकने वाले लोग खड़े हैं। ओके, रेजिस्ट क्या करता है, इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो को रोकता है। तो अब जो इलेक्ट्रिक करंट शंट में से जा रही थी वो शंट में से न जाकर के कहाँ से जाएगी, कॉइल में से जाएगी। तो इस वजह से अगर हम किसी एक शंट के रेजिस्टेंस को इंक्रीज करते हैं, यानी कि उस कॉइल में से इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो ज़्यादा होगा। ओके, इस वजह से अब क्योंकि उस कॉइल में से हमको इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो ज़्यादा देखने को मिलता है, इस वजह से वहाँ पे हमको डिफ्लेक्शन देखने मिलेगा। किसमें, कॉइल में से। क्यों? क्योंकि कॉइल से कनेक्टेड एक पॉइंटर होता है, ये हमने आपको पिछले वीडियोस में बता चुके हैं। तो जैसे ही कॉइल क्योंकि डिफ्लेक्ट होगा, मोशन में आएगा, उस वजह से पॉइंटर भी डिफ्लेक्ट होता है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे एक कंक्लूजन पॉइंट ये आता है कि अगर हम कम करंट या फिर स्मॉलर करंट भी सप्लाई करते हैं तो हमको वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है। ओके, तो यहाँ पे अब एट द लास्ट एक कंक्लूजन पॉइंट है जो आपको पता होना चाहिए कि अगर आप milli ammeter बनाना चाहते हैं तो उसके लिए जो आप शंट ले रहे हैं, ओके, जो आप शंट ले रहे हैं उसका जो रेजिस्टेंस है वो ज़्यादा होना चाहिए as compare to the ammeter. आप जो ऑर्डिनरी एमीटर ले रहे हैं, ऑर्डिनरी एमीटर में क्या होता है, जो रेजिस्टेंस होता है शंट का वो कम होता है, लेकिन अगर हम milli ammeter की बात करें तो as compare to the ammeter, उस एमीटर की तुलना में इस milli ammeter के शंट का रेजिस्टेंस कितना होगा, ज़्यादा होगा। इस वजह से अगर मैं सिंपली अब शंट को हटा करके milli ammeter एंड एमीटर की बात करूं तो मैं ये बोल सकता हूं कि milli ammeter का जो रेजिस्टेंस है वो ज़्यादा होता है as compare to the ammeter के रेजिस्टेंस से।
तो ये कहानी थी milli ammeter की। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।